नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali. आपका स्वागत अभिनंदन हमारे इस चैनल खेल ग्रहों का में। हम बात कर रहे हैं मासिक राशिफल की September- 2019 की, और अब मैं बात करने जा रहा हूं मीन राशि के राशिफल की। यह स, जो प्रोग्राम है, यह एपिसोड है, मून साइन पर आधारित है, राशि पर आधारित है। राशि का अर्थ गोचर से गिनने के लिए होता है कि आपकी राशि से कौन सा ग्रह कितनी डिग्री पर अभी विचरण कर रहा है, कब वो चेंज होगा, कब वो उच्च राशि में जाएगा, कब नीच राशि में जाएगा, कौन सा ग्रह किस स्थान से आपको फायदा देगा। तो अब जब हम बात मीन राशि की कर रहे हैं तो मीन राशि का अधिपति अर्थात दो केंद्र का अधिपति भी है और एक त्रिकोण का अधिपति भी है, जिसे लग्न कहा जाता है। लग्न को त्रिकोण भी माना जाता है, केंद्र भी माना जाता है, और कुंडली में टेंथ हाउस का अर्थ एक कर्म है अर्थात केंद्र है। उन दोनों भाव का अधिपति भाग्य स्थान में है, अर्थात बृहस्पति इस समय भाग्य स्थान में विचरण कर रहे हैं, गोचर में है 5 नवंबर 2019 तक, और 11 अगस्त 2019 से वो मार्गी हो चुके हैं, इसलिए उनका फल आपको बेटर मिलता रहेगा 5 नवंबर 2019 तक। राशिफल पे विश्वास करना या नहीं करना यह एक अलग अलग तथ्य है। जो लोग राशिफल राशिफल पर विश्वास करते हैं वो कुछ न कुछ गेन करते हैं, जो राशिफल विश्वास नहीं करते उन लोगों को क्या फ़ायदा या क्या नुकसान है वो वही अच्छे ढंग से बता सकते हैं। ज्योतिष का फ़ायदा लेने में नुकसान तो कहीं पर भी नहीं है, कुछ होने वाला है उसको अगर यदि आप पहले जान लेंगे तो इसमें आपका ही भला है। और जो हम आपको एपिसोड बनाकर दिखला रहे हैं, हम आपसे कुछ ले नहीं रहे हैं, हम आपको दे ही रहे हैं, चाहे वो ज्ञान के रूप में, चाहे अपनी मेहनत के रूप में, चाहे एफर्ट के रूप में, और आपको सुन करके सिर्फ अप्लाई करना है और इसमें फ़ायदा आपका ही है। आपने प्रोग्राम देख करके जरूर कमेंट बॉक्स में यह बतलाना है कि हमारा यह प्रयास आपको कितना पसंद आया। सब इतना भर प्रयास आपको करना है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं गेन एंड वेल्थ की। गेन का अधिपति शनि है और वेल्थ का अधिपति मंगल है। तो गेन का अधिपति शनि है, वो शनि इलेवेंथ हाउस और ट्वेल्थ हाउस दोनों का अधिपति है, और शनि वहां से टेंथ हाउस में स्थित है, अर्थात राशि कुंडली में टेंथ हाउस में बैठा हुआ शनि अपनी तीसरी दृष्टि से ट्वेल्थ हाउस को देखेगा, सातवीं दृष्टि से फोर्थ हाउस को देखेगा और टेंथ दृष्टि से सेवन्थ हाउस को देखेगा। राशि से टेंथ आया हुआ शनि ज़्यादा शुभ नहीं माना जाता, क्योंकि वो नेगेटिव भावों पर ज़्यादा असर डालता है। अतः सेवन्थ हाउस सेवन्थ हाउस को देख करके आपके गृह सुख में समस्या उत्पन्न करेगा, तो कुंडली में फोर्थ हाउस को देख करके आपके पारिवारिक सुख में कमी करेगा। शनि की जो दृष्टियां हैं वो हमेशा प्रतिकूल प्रभाव डालती है। तो गेन की जहाँ तक स्थिति है वहाँ से आपको संभलने की जरूरत है, वहाँ आपको कंट्रोल करने की जरूरत है, क्योंकि 18 सितंबर के बाद में ज़रूर आपको कुछ राहत मिल सकती है गेन में, क्योंकि पिछले लगभग आप ये मान लीजिए अप्रैल स्टार्टिंग से मार्च एंड से जब से शनि वक्री हुए वहाँ से आपको आमदनी में असंतुष्टि होने लग गई है। आपके आमदनी के जो भी काम थे, जो भी एक्स्ट्रा इनकम के रिसोर्सेज थे, वो वीक होने लग गए थे। अब 18 सितंबर से उनमें राहत मिलेगी, इनकम के नए नए स्रोत आपके सामने आएंगे और अल्टीमेटली 24 जनवरी 2020 से आप इनकम में सबसे अच्छी स्थिति देख पाएंगे, क्योंकि उस समय राशि से इलेवेंथ हाउस में शनि आ जाएंगे। तो वो जो तीन साल होंगे 17 जनवरी 2023 तक आपकी लाइफ का सबसे अच्छा सक्सेसफुल टाइम पीरियड होगा। और शनि की साढ़े साती से ठीक पहले, क्योंकि 17 जनवरी 2023 को आपको शनि की साढ़े साती लग जाएगी, उससे ठीक पहले यही शनि आपको एक्सट्रीम सक्सेस के लेवल पर ले जाएगा। शनि की साढ़े साती से ठीक पहले और उसके ठीक बाद के जो भी समय काल होता है ढाई ढाई साल, ये सबसे ज़्यादा इंप्रूवमेंट, सबसे ज़्यादा पॉजिटिव, सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल रहता है। अब बात करते हैं वेल्थ की। तो वेल्थ का अधिपति मंगल है। मंगल इस समय राशि से सिक्स्थ हाउस में, उसको बेटर बोला जाएगा। और मंगल आपकी राशि कुंडली में भाग्य का और संपत्ति दोनों का स्वामी है। और राशि से सिक्स्थ आया हुआ सूर्य, राशि से सिक्स्थ आया हुआ मंगल, ये दोनों ही इंप्रूवमेंट है, ये दोनों ही पॉजिटिव है, ये दोनों ही सिक्स्थ हाउस में शुभ फल देने वाले ग्रह हैं। तो वेल्थ में भी कोई समस्या नहीं है, वेल्थ में भी कोई अड़चन नहीं है। लेकिन जो लोग नया मकान लेना चाहते हैं उन लोगों को ज़रूर मैं कहना चाहूँगा कि स्थायी संपत्ति का स्वामी शनि भी होता है और शनि की दृष्टि फोर्थ हाउस पे, भूमि भवन वाहन पे, इसलिए बहुत ज़्यादा देखभाल करके उनके पेपर चेक करके ही आपको इनको सौदा करें या जो भी डील करें एक अच्छे से वकील से संपर्क करें, पूरे कागज़ चेक कराएँ, उसके बाद में आगे बढ़ें। और मैं उससे एक कदम आगे उठ करके और बोलना चाहता हूँ, आगे एक कदम आगे बढ़ करके और बोलना चाहता हूँ कि जो भी आप संपत्ति क्रय करें, छोटा सा लोन जरूर बैंक से ले लें, ताकि बैंक वाले उन सारे जो पेपर्स हैं उनकी सीक्वेंस चेक करेंगे, उनकी चेन चेक करेंगे, उसमें कोई भी कमी होगी तो आपको लोन नहीं मिल पाएगा। लोन आप आसानी से दो महीने बाद में, एक महीने बाद कभी भी चुका सकते हैं, लेकिन आपकी ये समस्याएं जो है कि उसमें क्या कमी हो सकती है डील में, वो नहीं आ पाएगी आपको, आप सेफ हो जाएंगे। अब बात करते हैं पारिवारिक सुख की। तो पारिवारिक सुख का अधिपति बुध है। बुध दो केंद्र का अधिपति है, फोर्थ हाउस और सेवंथ हाउस। इस समय जरूर शत्रु इस समय जरूर सिक्स्थ हाउस में है, सूर्य के साथ में होने से अस्त है, लेकिन आने वाले समय में 10 सितंबर को बुध उच्च राशि के हो जाएंगे। उस समय पारिवारिक सुख में आप इंप्रूवमेंट हासिल करेंगे, आपको सुख नसीब होगा, आप घर में सुख शांति चैन अमन ये सब देख पाएंगे। शनि की सातवीं दृष्टि आपके सुख भाव पर है और राहु वहां पर स्थित है। राहु उच्च राशि का हालांकि फिर भी राहु जहां पर भी होगा वहां पर बहुत ज़्यादा सोच विचार कर देगा, वहां पर आदमी को थिंकर बना लेगा। तो जो भी घर की परिस्थितियां हैं वो आपको सोचने पर मजबूर कर सकती है।
कि ये जो मेरा परिवार है, जो सब कुछ सही ढंग से चल रहा था, अचानक से क्यों विरोध खड़े हो रहे हैं, अचानक से क्यों अपोजिट में बोला जा रहा है और क्यों आपको ही टारगेट बनाया जा रहा है। यह सब कुछ आपको समझना पड़ेगा और समझ करके ही उस बात को आपने आगे बढ़ाना है, क्योंकि परिवार एक ऐसी स्थिति है, परिवार एक ऐसी यूनिटी है जहाँ छोटी सी बात करने से एक प्रकार से वाद विवाद खड़ा हो जाएगा और एक बार जो वाद विवाद खड़ा हो जाएगा वो हमेशा याद आता है। वंस अपॉन ए टाइम आपने मुझे ऐसा बोला था। चाहे छोटे भाई बहनों को बोलेंगे वो भी आपका विरोध कर सकते हैं, अगेंस्ट में हो सकते हैं, और जब आगे बढ़ जाएंगे, उम्र आगे बढ़ जाएगी तो कहीं ना कहीं वो चीज़ सामने जरूर आएगी। तो ऐसी चीज़ों से बच करके, अर्थात आर्ग्यूमेंट से बच जाइए। जहाँ तक ऐसी स्थिति आती है वाद विवाद की, वहाँ से उठ करके खड़े हो जाइए, थोड़ा सा घूम करके आ जाइए, तो वो समय आपको परेशान नहीं करेगा। क्योंकि जहाँ पर गर्मा गर्म बहस होगी वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ अपमानजनक शब्द ही निकलेंगे, एक दूसरे को दोषारोपण करने के अलावा कुछ हासिल नहीं होता है। आइए अब बात करते हैं शिक्षा की। शिक्षा का अधिपति चंद्रमा है, साथ ही साथ शिक्षा पर बृहस्पति की दृष्टि है, शिक्षा भाव पर बृहस्पति की दृष्टि है। तो 5 नवंबर 2019 तक तो ये समय आपके लिए बेटर है, शिक्षा के लिए, विद्यार्थियों के लिए, एजुकेशन के लिए और संतान प्राप्ति के लिए भी। भाग्य स्थान में बैठा हुआ बृहस्पति, राशि से नाइन्थ हाउस में बैठा हुआ बृहस्पति आपके लिए पॉजिटिव है। जैसा कि मैंने बहुत बार आपको बतलाया कि राशि से second, fifth, seventh, ninth and eleventh house में बृहस्पति, ये पांच राशियों में बृहस्पति हमेशा शुभ फल देता है। टोटल 40% आबादी को बृहस्पति हमेशा शुभ फल देता है, तो 40% आबादी को शनि हमेशा पीड़ित भी करता है। तो जहाँ तक शिक्षा की बात है, शिक्षा में आपको इंप्रूवमेंट हासिल होगा बृहस्पति की वजह से। बृहस्पति ज्ञान का अधिपति है, बृहस्पति बुद्धि का, बृहस्पति धैर्य और गंभीरता का, बृहस्पति समझदारी का, यह सब कुछ बृहस्पति के अंदर है और बृहस्पति की दृष्टि में सबसे ज़्यादा शुभता है। लेकिन इसके साथ में एक चीज़ और भी है कि यह बृहस्पति सिर्फ 5 नवंबर 2020 तक ही रहेगा, इसलिए मैं सितंबर की बात कर रहा हूँ, सितंबर 2019 की हम बात कर रहे हैं। इस माह में ज़रूर आप अच्छा फल देख सकते हैं, ज़रूर आप सक्सेसफुल स्थिति में आ सकते हैं। यदि कोई इंटरव्यू देना है, ठीक है, यदि कोई एग्ज़ाम देना है, ठीक है, यदि कोई विषय का आपने चुनाव करना है तो आपके लिए बेटर है। और स्पेशली जो फाइनेंस से जुड़े हुए, जो फॉरेन ट्रेड से जुड़े हुए, जो करेंसी से जुड़े हुए बिजनेस वाले लोग हैं या जो ये जो स्टडी कर रहे हैं, डिप्लोमा कर रहे हैं, तो उन लोगों के लिए समय काल बहुत अच्छा है। साथ ही साथ जो लोग भी कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, अर्थात जो लोग वाणिज्य के, जो लोग मैथमेटिक्स के, इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट हैं, वो जरूर 10 सितंबर के बाद में जो ही बुध उच्च राशि का आ जाएगा, वहाँ से और ज़्यादा अच्छी स्ट्रेंथ और ज़्यादा कंफर्टेबल सिचुएशन पाएंगे।
अब बात करते हैं स्वास्थ्य की, आपके दुश्मनों की, एनिमीज की और रोग और कर्ज के साथ में। तो यहाँ पे राशि से सिक्स्थ हाउस में सूर्य, मंगल, बुध और शुक्र सभी एक साथ में, चार ग्रह एक साथ में। तो सूर्य और मंगल ये दो ग्रह तो राशि से सिक्स्थ हाउस में आपके लिए शुभ हैं। शत्रुओं का अधिपति, रोग का अधिपति सूर्य है, जो सिक्स्थ हाउस में होने से उन रोगों से बचाव का साधन बनेगा, आपको बचाव करेगा। लेकिन जहाँ तक शत्रुओं की बात है, सूर्य और मंगल दोनों एक साथ में बैठ करके लाभ तो पहुंचाते हैं, शुभता भी देते हैं, लेकिन उसमें एग्रेशन बढ़ जाता है, अतः जोश और जुनून वाली स्थिति आप में ज़्यादा आ जाएगी। सिक्स हाउस रोग का भी है, तो कर्ज का भी है, कंपटीशन का भी है, वाद विवाद का भी है। तो ये सब जो आपके शत्रु हैं उन पर हावी होने की स्थिति में आप व्यर्थ के एलिगेशन ले सकते हैं, आप व्यर्थ में लड़ाई झगड़ा मोल ले सकते हैं, व्यर्थ में आप कोई कष्ट को, कोई संकट को, कोई दुश्मनी को और ज़्यादा बड़ा रूप दे सकते हैं। उससे आपने सावधान होने की ज़रूरत है। स्पेशली 10 सितंबर तक आपने ज़्यादा सावधानी रखनी है, जब तक बुध और शुक्र यहाँ पर एक साथ में है, क्योंकि जो ही बुध आगे बढ़ जाएगा तब वो अपनी उच्च राशि में आ जाएगा, तो आपके सुख का अधिपति भी उच्च राशि में आने से उस नेगेटिविटी को कंट्रोल कर लेगा। और शुक्र जब एट्थ हाउस का लॉर्ड भी है और साथ साथ में थर्ड हाउस का लॉर्ड भी है, वो जब केंद्र में आ जाएगा, बुध के साथ में आ जाएगा, तो अपने दोषों में कुछ न कुछ कंट्रोल करेगा, कुछ नियंत्रण उस पर होगा। तो यहाँ पर कोई कोर्ट कचहरी का मैटर हो, कोई भी नेगेटिविटी हो, उसमें आपने थोड़ा सा संभल करके, थोड़ा सा अपने ऊपर कंट्रोल करके, नियंत्रण करके आगे बढ़ना है, वरना कोई कोर्ट कचहरी का अगर मैटर है तो उसमें मैं नहीं समझता कि आपको डिफीट होने वाली है, कोई लॉस होने वाला है, कोई समस्या आने वाली है, ऐसी स्थिति नहीं है। लेकिन आपने लड़ाई झगड़े से बचना है, दुश्मनी मोल नहीं लेनी है, क्योंकि आज के समय काल में एक छोटी सी दुर्घटना, एक छोटी सी मारपीट भी आपके लिए बहुत महंगी साबित हो जाती है, क्योंकि आपके ऊपर छोटा सा प्रहार आपको सात आठ दिन तक आपको घर पर रहने को मजबूर कर देगा। अर्थात एक छोटी सी चोट आपके कर्म क्षेत्र में आपको पीछे धकेल सकती है। इसलिए ऐसी छोटी छोटी बातों से एक क्षणिक जो आवेश आता है, गुस्सा आता है, उस चीज़ को कंट्रोल करना जरूरी है, उस चीज़ को जाने दीजिए। और जो अनजान लोग हैं उनसे कैसा लड़े झगड़ा, जिनको हम जानते नहीं हैं, ठीक, मान लीजिए कोई उसने छोटा सा डेंट मार दिया, मान लो सामने आ गया, ओवरटेक कर लिया, छोटी छोटी बातें हैं, उसको जाने दीजिए। अब बात करते हैं दाम्पत्य सुख की। तो दाम्पत्य सुख का अधिपति आपकी राशि कुंडली में बुध है। बुध जो कि टेंथ सितंबर को अपनी खुद की राशि में आ जाएंगे, उच्च राशि को जाएंगे, वो आपके लिए बेटर है। लेकिन वहीं शुक्र नीच राशि के होने से और यों भी सेवंथ हाउस में शुक्र को अच्छा नहीं माना जाता है, वो गृहस्थ सुख में बाधाएं देता है, गृहस्थ सुख में कमी करता है, गृहस्थ सुख का नाश करने के लिए शुक्र को जाना जाता है। कारको भावनाशा है, जिस भाव का कारक है, भोग सुख का कारक शुक्र है, सुख सुविधाएं भोगने का जो कारक है वो शुक्र है, दाम्पत्य सुख का कारक शुक्र है, जो पति पत्नी के रिश्ते का कारक है वो शुक्र है। तो शुक्र जब नीच राशि का हो जाएगा और सेवंथ हाउस में आ जाएगा तो उस सुख में कमी देने का काम करेगा।
तो, तो कमी करने के लिए क्या चीज़ जिम्मेदार होती है? आपसी मनमुटाव, आपसी कहा सुनी, कोई उनको मिसअंडरस्टैंडिंग या हमारा आवेश, क्रोध, जिद या मैं सही हूँ, ये ईगो जो आ जाता है वो जरूर रिश्तों को ख़राब करता है। तो ईगो को आप नियंत्रण में करिए, अपने ऊपर कंट्रोल करिए और जो कुछ भी है वो जो कम्युनिकेशन स्किल है उसको सही रखिए। बातचीत से सारी समस्याओं का हल हो सकता है। यदि बातचीत जारी रखेंगे, कुछ भी ऐसी चीज़ हो जाती है उसको ठंडे रूप में जब भी समय मिले तब आराम से पूछ सकते हैं। उसी उसी समय मतलब उसी स्पॉट पर आपने स्थिति का नियंत्रण या फैसला नहीं करना है, उस स्थिति का जो डिस्कस करना है वो आराम से जब भी समय मिले तब करना है। आपने मेहमानों के सामने, घर के दूसरे सदस्यों के सामने जहाँ तक वो आर्ग्यूमेंट से, लड़ाई झगड़े से या अपना जो क्रोध और आवेश दिखावा करना है उस चीज़ से बचना चाहिए, क्योंकि ये रिश्ते बड़े नाजुक हैं। एक छोटी सी प्रॉब्लम आपको अलगाव के रास्ते पर धकेल सकती है। एक ईगो वाली चीज़ आपके लिए बहुत बार मैंने देखा है कि बहुत छोटी छोटी प्रॉब्लम के कारण लोग तलाक के दरवाजे तक आकर के बैठे हुए हैं, तो हमने उनको प्रैक्टिकल रास्ता अपनाया है। कोई उनको ऐसी सलाह दी है जिससे प्रैक्टिकल रूप में वो आपस में डिस्कस करके उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढ पाए। जो व्यक्ति रिलेशन में है, जो व्यक्ति अटैचमेंट में है, जो प्रेम संबंधों में, उन व्यक्तियों को स्पेशली सलाह है कि ये समय बहुत ही ज़्यादा सावधानी का है। अपने होने वाले जीवन साथी को अपने परिवार से मिलाना चाहते हैं तो ये टाइम पीरियड अच्छा नहीं है, ये समय शुभ नहीं है। इस टाइम पीरियड को आप आगे बढ़ाइए, टाल दीजिए। जब अच्छा वक्त हो तब ये प्रयास कीजिएगा। और आपसे जो रिश्ते हैं वो भी रिश्तों को संभालना जरूरी है, वरना उनमें भी दरार आ सकती है। आइए अब बात करते हैं आपके कैरियर की, आपके कर्म क्षेत्र की, ऑफिस की, या जहां आप काम करते हैं, जहां आप रोजी रोटी के लिए प्रयास करते हैं। तो आपकी राशि कुंडली में टेंथ हाउस में शनि विराजमान है, तो साथ ही साथ केतु भी विराजमान है। केतु जो कि अधूरेपन के लिए अधूरेपन के लिए मशहूर है, अतः जहां भी केतु होगा हमेशा व्यक्ति उसके बारे में ज़्यादा सोचेगा, क्योंकि केतु की वासना कभी पूरी नहीं हुई है। जहां भी केतु होगा उसकी उस भाव से संबंधित लालसा उस व्यक्ति को हमेशा सताएगी। तो आपकी राशि कुंडली में टेंथ हाउस में केतु है, तो एक से ज़्यादा आप काम करेंगे तब भी संतुष्ट होना आपका मुश्किल है। एक ही काम से तो आप कभी संतुष्ट नहीं हो सकते, और जो काम करेंगे उसमें भी आपको ऐसा लगेगा कि इसमें और अच्छा हो सकता था, और ज़्यादा बेटर कर सकता था। तो बेटर जब आप करते चले जाएंगे तो और बेटर होता चला जाएगा। बहुत से व्यक्ति सब ये सोचते हैं मैं जब काम करूंगा तो बहुत अच्छा काम करूंगा, तो मेरा यही कहना है जब काम स्टार्ट करेंगे तभी तो बहुत अच्छा होगा। तो सिर्फ और सिर्फ सोचते ही मत रहिए। ठीक, संस्कृत में हमारे जो भी ग्रंथ है पुराने पुराने उसमें कहावत लिखी है, गतम न सोचामी कृतम न मन्ये। जो बीत गया उसके बारे में सोचना नहीं, और जो करना है उसके बारे में भी ज़्यादा सोचना नहीं है, उसको कर डालिए।
तो ये जो समय है आपके लिए, वो समय आपकी परीक्षा का है, वो समय आपके कुछ कर गुजरने का है, आपकी मेहनत का है। अपने आप को जो डाइवर्ट हो रहे हैं उस चीज़ से कंट्रोल करना है। एक से ज़्यादा काम करना हर व्यक्ति के लिए संभव नहीं है। जो व्यक्ति हैंडल कर सकते हैं उनको करना चाहिए, और जिनका समय अच्छा होता है उनको मैं बोलता हूँ कि एक से ज़्यादा बिजनेस करें, अपने आप को एक्सपांड करें, अपने आप को बरगद की पेड़ की तरह जितना बढ़ा सकते हैं उतना बढ़ाएं। लेकिन ये समय आपके लिए शुभ नहीं है। थोड़ा सा वेट कर लीजिए, जनवरी 2020 तक वेट कर लीजिए, उसके बाद में जो भी आपने बड़ा करना है वो करेंगे तो आपको उसके शुभ परिणाम ही मिलेंगे। सक्सेसफुल ही आपको स्ट्रेंथ, आपकी प्लानिंग बनेगी और आपका कॉन्फिडेंस बहुत ज़बरदस्त बिल्डअप हो जाएगा। तो आपके टेंथ हाउस का अधिपति बृहस्पति एक केंद्र का अधिपति त्रिकोण में है, उस चीज़ को अच्छा ही बोला जा सकता है, राजयोग की स्थिति बोली जा सकती है। लेकिन शनि राशि से टेंथ हाउस में कुछ न कुछ अड़चन डालने का काम करता है और पिछले अप्रैल से आपके साथ में यही हो रहा है। तो ऐसी स्थिति में 18 सितंबर 2019 को ज्यों ही शनि मार्गी हो जाएगा, आपको अपने कर्म क्षेत्र में राहत मिलेगी, कुछ रुके हुए काम पूरे होंगे। जो कॉन्ट्रैक्ट जो जो कुछ कॉन्ट्रैक्टर लोग हैं, जो कॉन्ट्रैक्ट लेकर के या टेंडर भर के उसका काम करते हैं या लेबर से रिलेटेड जो काम करते हैं, उन लोगों के लिए शनि सबसे ज़्यादा शुभ माना जाता है। वो शनि आपके लिए 18 सितंबर से कारक होने वाला है, एक्टिव होने वाला है, आपके लिए बलवान होने वाला है। अब बात करते हैं ट्रैवलिंग की। तो यहाँ पर ट्रैवलिंग का अधिपति शनि है, शनि अपने से इलेवंथ हाउस में बैठा हुआ है। तो ऐसी स्थिति में जो आप कारोबारी यात्राएं करेंगे, जो भी आप कोर्ट कचहरी के मैटर को सॉल्व करने के लिए यात्राएं करेंगे, जो भी लड़ाई झगड़े हैं उनको निपटाने के लिए जो यात्राएं करेंगे, वो जरूर आपकी सफल होंगी। और जो लोग भी पूर्व की तरफ यात्रा करना चाहते हैं या उत्तर पूर्व की तरफ यात्रा करना चाहते हैं, ईशान कोण की तरफ यात्रा करना चाहते हैं, उनके लिए ये समय भी अच्छा है। इस समय काल की स्थिति के अनुसार जो समय अभी चल रहा है उससे ज़्यादा बेटर समय आने वाले समय में आपको देखने को मिलेगा। अर्थात जो 2019 के ख़त्म होते होते आपकी दुनिया में काफ़ी बदलाव आने वाला है, इम्प्रूवमेंट काफ़ी बेटर होने वाली है। 2020 के सितंबर से जब राहु चेंज हो जाएगा तो आपकी प्लानिंग बहुत सक्सेसफुल स्थिति में होगी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्लानिंग होगी, आपका नेम फेम, आपका वर्चस्व, आपकी गुडविल, आपकी रेपुटेशन, ये सब बढ़ेगी। और 24 जनवरी 2020 से शनि राशि से इलेवंथ आने पर ज़बरदस्त इनकम, हर काम में सक्सेस, जो भी आप काम करेंगे वो सक्सेसफुल की स्टेज में जाएगा। और यदि आप जॉब छोड़कर बिजनेस करना चाहते हैं तब भी आपके लिए सही समय है, आपको ये चीज़ करना चाहिए। तो जो ट्रैवलिंग है वो ट्रैवलिंग किस क्षेत्र में होगी, और फिर भी यदि ट्रैवलिंग करना चाहते हैं, पश्चिमी देशों की यात्राएं करना चाहते हैं, लंबी दूरी की यात्राएं करना चाहते हैं, तो उसमें कोई तकलीफ नहीं है, आप यात्राएं कर सकते हैं। अब बात करते हैं उपायों की। तो जो अभी सिचुएशन चल रही है उस सिचुएशन में सबसे उपयुक्त यदि कोई उपाय है, वो उपयुक्त उपाय है सेवंथ हाउस के लिए, अर्थात गृहस्थ सुख के लिए।
जब तक कि शुक्र नीच राशि में रहेगा और राशि से एट्थ रहेगा, वहाँ तक आपने शुक्र से संबंधित उपाय, आपने पूजा उपासना उपाय करने हैं। अर्थात हर शुक्रवार को सफ़ेद मीठी चीज़ों का दान करना है, हर शुक्रवार को लक्ष्मी की पूजा करके सफ़ेद पुष्पों से उनकी पूजा करनी है। श्री सूक्त का यदि पाठ कर सकते हैं, लक्ष्मी का कोई मंत्र जाप कर सकते हैं, ओम लम लक्ष्मी नमः ये कर सकते हैं, ओम द्राम द्रीम द्रोम स शुक्राय नमः ये भी मंत्र का जाप कर सकते हैं। अब बात करते हैं आपकी राशि के उपायों की। तो आपकी राशि का अधिपति बृहस्पति है। बृहस्पति से संबंधित अर्थात हर गुरुवार को आपने पीले फलों का दान करना है। ओम नमो भगवते वासुदेवा इस मंत्र का आप जाप कर सकते हैं। ठीक, आप दशावतार विष्णु कवच धारण कर सकते हैं या लक्ष्मी नारायण कवच धारण कर सकते हैं। अपने बेड के साइड में बृहस्पति पिरामिड, बृहस्पति ग्रह का पिरामिड रख करके आप उसका लाभ ले सकते हैं। आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा यह कमेंट बॉक्स में बताना न भूलें। आपके इन प्रयासों से ही, आपके इन सुझावों से ही हम अपने प्रोग्राम को और अच्छा बना पाएंगे। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना, अपने घर के बच्चों, बुजुर्गों के समेत सारे परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। नमस्कार।